आज हम आपके लिए बहुत ही प्यारी दे श्रग लेकर आए हैं 3.5 mm का क्रोशर हुक से बनाया है साइज M साइज है तो पटापट अभी वीडियो को लाइक कर दे प्लीज आप लोग लाइक करें वीडियो को और प्यारा सा कॉमेंट करके जरू बताएं वीडियो आपको कैसा लगा और इतना प्यारा डिजाइन है आपने आज लग कभी भी इस डिजाइन में श्रग नहीं देखा होगा बहुत सिंपल सा डिजाइन है सिर्फ क्रोशर चलाना आता है हमसे आप इसको बना सकते हैं तो सबसे पहले आप 100 चेन डालें जो एक्स्ट्रा चेन होगी उसको हम खोल देंगे बाद में ठीक है अब यहां पर एक दो तीन चेन चोड़ेंगे चौथी वाली चेन में डालकर एक डबल क्रोशय बनाएंगे और चेन को काउंट किया तो यह दो डबल क्रोशय होगी ठीक है और अब हम क्या करेंगे दो चेन लेके बापत इसी जगे फिर से डालेंगे और दो डबल क्रोशय बनाएंगे तो मैं बता दूं आपको जो size है वो M size है ठीक है इससे छोटा या बड़ा size बनाना है सारा हम इसी वीडियो में बता देंगे तो वीडियो skip ना करें अब फिर हम तीन चेन छोड़ेंगे चौती वली चेन में डाल कर देखे एक double crochet बापत इसी जगे डालेंगे फिर से बनाएंगे तो ये 2 double crochet हो जाएंग और दो चेन लेके फिर से इसी जगे दो double crochet बनाएंगे देखे तो हो गई एक दो चेन लेके फिर दो बनाएंगे तो ये बहुत सिंपल सा ड़ाइन है हमने हमाये चैनल पर बहुत सारे कार्डेगन जेकेट बहुत सारे चीज़ें अपलोड कियें नहीं देखे तो जाके और बापस इसी जगे दो double crochet बनाना है तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है मुझे प्यारा सा comment करके जरू बताएं और हाँ अगर अपने मेरा चैनल भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पड़ा पड़ सब्सक्राइब कर लें क्योंकि हो सकता है अगे पैसे जाने तो ऐसे ही पूरी रो हम बनाएंगे हमें टोटल 24 डिजाइन बनानी है जो एक्स्ट्रा चैन बचेंगे उसको हम खोल देंगे ठीक है तो इसलिए मैंने बोला आपको 100 चैन डाले जो एक-दो चैन बच जाएंगे वो हम खोल देंगे हमें 24 डिजाइन डाली है अब अगर लाइक ऐल साइज बनाना है तो आप 26 या 28 डिजाइन कर लें इसी तरीके से आप बड़े साइज में ज्यादा डिजाएन कर लें चोटे साइज में कम डिजाइन कर लें अब देखे हमने इतना बना लिया है आप आपको दिखा देंग एक दो तीन चार पाँच चेस साथ डिजाइन हमने बना लिए ठीक है अब इतना बनाने के बाद देखें सेकंड रो में हम क्या करेंगे जैसे कि मैंने बताया ना सिंपल सा डिजाइन है तो बहुत सिंपल डिजाइन है सबसे पहले हम इसको slip stitch करते हुए बीच में लेकर आएंगे ठीक है चेन को काउंट किया तो एक हो गई और ये दो दो डबल क्रोस्या के बाद हमें दो चेन बनानी है देखिए एक दो बापपस इसी जेगे एक और ये दो एक डिजाइन हो गया इसके पास में यहां डालेंगे दो डबल क्रोस्या बनाएंगे एक दो फिर दो चेन लेके फिर से बनाएंगे तो दो डिजाइन हो जाएंगा एक दिखिए और तीसरा वाला भी सेम डिजाइन बनाएंगे हम कि तीन डिजाइन हमने सेम तरीके से बना लिए दो तीन अब तीन डिजाइन के बाद हम अपना फर्स्ट कॉनर बनाएंगे अब हमने 3.5 mm के हुक से बनाया तो M साइज बनाया अगर आप इसको अलग-अलग क्रोश्रियां से अलग-अलग साइज बना सकते हैं आप 24 डिजाइ यह आप 12 नमबर की क्रोशा से बनायाएंगे तो आपका साइज छोटा हो जाएगा 11 नमबर के क्रोशा से बनायाएंगे थोड़ा बड़ा हो जाएगा 9 नमबर और 3.5 mm का सेम ही रहता है और जो मैंने कलर वाले मंगा रखे वो मैंने ओनलाइन मंगाए थे तो अब देखें फर्स्ट कॉर्णर अपना बनाएंगे तीन डिजाइन के बाद हमारा यह फर्स्ट कॉर्णर बनेगा तो कॉर्णर पर थोड़ा साब को ध्यान देना है देखें सबसे पहले इसके अंदर द दौ चेन लेनी है और बापिस इसके अंदर दिखिए दौड़ कॉर्णर बन गया है तीक है क्या कर रहा था हमने दौ-ड़़ कूर्ण द। चेंग और 2 double crochet 2 chain इस तरीके ते तीन डिजाइन के बाद हमने फिर्स्ट अपना कॉनर बनाया है तो तो डूडबल क्रोश्या दो चेंग दो डूडबल क्रोश्या दो चेंग तीन बार हमने उसको बनाया ठीक है अब हम क्या करेंगे बाजू के लिए डिजाइन बनाएंगे अपनी तो देखें इस डिजाइन में डालें पहले दो डबल क्रोस्या बनाएंगे एक और एक दो दो डबल क्रोस्या फिर दो चेन लेकर फिर से दो डबल क्रोस्या एक डिजाइन हो गया ऐसा ही दूसर डिजाइन बनाएंगे आपर है तो डिजाइन हो गया यहां बनेंगे तीसर डिजाइन होगे यह तीन डिजाइन और चार तो डिजाइन सेम तरीके से बना हमारे यह 2 double crochet 2 chain 2 double crochet तो अगर crochet चलाना आता है तो इतना है ठाली से बना ho 29 we 알ah ऑजान को नीतों बने करते हैं तो यह 5 ऊंडें हमने बना लिए इसे चार डज़ां हमोने बाजू के लिए रखे आ यहां पर ऐसा बहलाो बने गा तो सब से पहले इसके अंदर 2 double crochet दो चेन दो डबल क्रोसिया अब फिर दो चेन और फिर दो डबल क्रोसिया ने दूसरा कॉर्nor भी ना लिया ठीक है तो यह दो कॉर्नर हमारे बन लिए अब बैक साइड पर हम चेह डिजाइन बनाएंगे ठीक हैं क्योंकि स्टार्डिंग में हमने तीन अधान रखिए हैं ना तो उपन है तो यह बैक साइड बही हम छे डिजाइन बनाएंगे सेम तरीके से जैसे बना रहे थे बैसी बनाएंगे ठीक है दो डबल क्रोसिया दो चैन दो डबल क्रोसिया इस तरीके छे डिजाइन हम सेम तरीके से बनाएंगे फिर हमारा corner आ जाएगा फिर चार डिजाइन हम बनाएंगे फिर हमारा चौथा corner आ जाएगा फिर लास्ट में हमारा पार तीन डिजाइन बचेंगे यह देखिए इसका skin sort ले सकते हैं देखने के लिए अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो यह 4-4 डिजाइन हमने बाज उपर रखी है और 6-6 डिजाइन आगे पीछे ठीक है और 4 corner है हमारे ओपन है तो तीन डिजाइन निदार होगे यह तीन निदार होगे टोटल 6 है अब हमने दो रो बन गए हमारी अब तीसी रो में देखिए हम क्या करेंगे सबसे पहले slip stitch करते हुए बीच में लेकर आएंगे इसको तीन चेन बनाएंगे देखिए दो double crochet हो गई अब यहाँ एक दू दो चेन लिके फिर दो बनाएंगे इसके अब यहाँ बनाएंगे दो double crochet कि दो चेन और दो double crochet अब तेम ऐसा ही हम इसके पास वाले में बनाएंगे दो डूबल करोसिया, दो चेन और दो डूबल करोसिया तीन डिजाइन हमने तेम तरीके से बना ली है अब कौनर पर क्या करेंगे, वहाँ पर आपको थोड़ा था ध्यान देना, यह तीन डिजाइन होगी कौनर पर हमारा यहाँ पर डालेंगे और दो डूबल करोसिया बनाएंगे इस जगे पर डालकर दो डूबल करोसिया कभर fragrance के बादेखें दो डू डू न diet न बनाएंगे और पापत इसी जगे हम दो डू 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 करो स्या बनाएंगे एक डिजाइन हमारा इस साइड बन गया एक इस साइड बनेगा यहाँ पर तो यहाँ भी दो डॉडबल क्रोस्या बनाएंगे वो चेन और दो डॉडबल क्रोस्या तो यह देखिए दोनों साइड में एक एक डिजाइन बन गया हमारा ठीक है अब हम क्या करेंगे देखिए इसके पास वाले में डालेंगे और यहाँ बनाएंगे यहाँ डालकर बनाएंगे देखिए से मैसा ही डिजाइन हमारा यहाँ बनेगा डिजाइन में कोई चेंज नहीं जैसा डिजाइन बना रहे हैं तब में बैसा ही बनेगा दो डबल क्रोशिया दो चेंज और दो डबल क्रोशिया सिंपल है न मैंने स्टार्डिंग में ही बोला तब बहुत सिंपल सा डिजाइन है तो बाजू पर हमने जो चार डिजाइन बनाए है इन भाई हम ऐसे ही बनाएंगे और अपने दूसरे कॉर्णर तक ऐसे बनाकर जाएगा जैसे भी हमने बनाया था और एक हमारा यहां बन जाएगा तो पूरी रोह ऐसी ही बनानी है ठीक है कॉर्णर पैसी बनाना है फिर दिखाते हैं पूरी रोह बन की हमारी अब चौथी रोह स्टार्ट होगी तो यहां पर क्या करेंगे दिखिए सबसे पहले बीच मे एक हो गया दो डॉबल क्रोसिया दो डॉबल क्रोसिया के बाद दो चिन बनानी है और बापत दो बनाएंगे इसमें बनाएंगे कि इसरे वाले में भी चेम डिजाइन बनाएंगे हम के कौनर तक ऐसे ही लेकर आएंगे इस वाले में भी चेम बनाएंगे हम यहां यहां पर बीच में देखे क्या करेंगे एक कौनर हमारा आगया है तो बीच में Вी स्ट्रिज बनाएंगे इसमें तो पहले एक डॉबल क्रोसिय बनाएंगे हां बीच में एक डबल क्रोसे बना ली चेन बनाएंगे दो हम एक दो बापत एक डबल क्रोसे ठीक है इस तरीके से हमने बना लिया ठीक है कि पॉर्णर के बीच में हमें यह बीच टिज बनाना है अब इसमें सेम डिजाइन बनाएंगे कि पॉर्णर के बीच में हमें ऐसा ही रिपीट करना है और जो जितनी भी डिजाइन है सब में सेम डिजाइन बनाना है ठीक है हम दूसरे कwynर में भी बनाएंगे यहां यहां देज़ाइन बनाएंगे बीच में हम एक डबल क्रोस अचार ओं कौण पर ऐसा ही बनाएंगे पृस्ट करेंगी जैसे इधी इसम बनाएंगे फीरिसे करेंगे तो सबसे पहले हम यहां तक डिजाइन बना के लाएंगे हमने चारों में वी स्टेज बना लिया पहले हम कॉर्णर तक लेकर आएंगे जैसा डिजाइन बना रहे हैं बैसा बनाते हुए लेकर आएंगे फर्स्ट डिजाइन बना लिया सेकंड भी ऐसे बना रहे थे कि यह दो डिजाइन होगे कौनर तक हम ऐसी लाएंगे तीसरा डिजाइन भी हमने बना लिया चौथा भी ऐसी बनाएंगे और कौनर तक ऐसी लाएंगे ठीक है देखिए हमने चारो डिजाइन बना लिया अब कौनर के बीच में जो बी स्टिज बनाया था इसमें देखिए हम क्या करेंगे इसमें हम बनाएंगे दो डबल क्रोस्या बनाएंगे पहले एक और ये दो दो डबल क्रोस्या बनाने के बाद दो चेन और दो डबल क्रोस्या अब इसमें इस वाले डिजैन में बनाएंगे हम तो बस बीच में हमारा एक डिजाइन बढ़ जाएगा ऐसी ही पूरी रो बनानी है ठीक है तो बनाके हम आगे आपको दिखाएंगे ऐसी ही पूरी रो बनानी है हमें ठीक है देखिए हमने कॉर्णर पर बना लिया ऐसी ही पूरी रो बनानी है कि इसको एसे बनाने की बाद के आगली रो में कैसी बनानी है ुछ में कि इसमें बनाएंगे हम इसके अगली रो में एसा वाला बनाएंगे ऐसा वाला, दो डबल क्रोस या, दो चैन, दो डबल क्रोस या, दो चैन यहाँ बनाएंगे, ठीक है? फिर उसके अगली रो में हमारा दो डिजाइन बन जाएगा तो पहले हम इसको बना के फिर दिखाते हैं आपको पूरी रो बना ली अब देखे फिर से हमने चार डिजाइन बना लिया अब बीच में आ गए यहां पर हम यहां पर देखे क्या करेंगे दो डबल क्रोसिया पहले फिर से दो चेन और दो डबल embrace है है विHHH एथ हमादी हमने ठीक हैं तो बस कॉरणर में हमारा चेन्ज होगा बाकी सारी दिजाइन सेम तरीके से आएग 15 अगली रूम्न एक डिजाइन इधर बन जाएगा हमारा और एक दिजाइन इधर बन जाएगा ठीक है यह तिस के अगली रूह और हमारे इसा बनेगा खिर इसके अगली रोह हमारी ऐसी बनेगी कि बीचमें बीस-ट बाली बनेगे ठीक थीक है पिर इसके अगली रोह में हमारे एसा बनेगा जaways करहा है देखे बी स्टिज बाली बनाएंगे उसके बाद हम यहाँ पर फिर उसके अगली रोह हम यह बी स्टिज जो बनाएगा बनाएगा उसमें हमारा ऐसा डिजाइन बन जाएगा ठीक है फिर उसके अगली रोह हमारी ऐसे बन जाएगी तो बस यहाँ से आपको फॉलो करना है यह तो आपको फॉलो करना है एक दो तीन चार चार रो को ही आपको फॉलो करते जाना है आपका जो बन जाएगा थोड़ा बनाके फिर आपको समझाते हैं तो देखिए हमने यहां पर 1,2,3,4,5,6,7,8,9,9 नौ बना ली हमने ठीक है हमाई पास यहां पर 9 रों बनाई हैं हमने और डिजाइन एक 3,4,5,6,7,8,9 9 रों हमने बनाई हैं और हमाई पास डिजाइन 1,2,3,4,5,6 डिजाइन बना लेगे देखे एक, तो, तीन, चार, 5 और एक बीच में हमारी 2 स्टिच के बीच में आ गई टो यह 6, 6 design हमने बना ली ठीक है, छे design के बाद हम इसको मुढ्ठ découvrir को जौइन करेंगे, जब आपकी बन जाएंगी तो आपको दूसरा मुढधा पकड़ना है, उसमें जौइन करना है तुसरा मुढधा पकड़ेंगे जो 20 चाहिएगा इसमें डालकर हम डिजाइन बनाएंगे तो मेट कड़ेंगे ओछें लेकर फिर से हम इसमें दो बनाएंगे तीक है तो हमारा मुढधा जोईन हो गया 12 तरीके से हमुद्दा जोईन हो गया ठीक है तो size हमने M size बनाया है और seam तरीके से आप बनाये 6 design हमारी बनी है आगे के side ठीक है अब फिर हमने मुड़ा join कर लिया अब पीछे के side जितनी भी design है सारी design में हम design बनाएंगे जैसे हम बना रहे थे और अपने तीसरे corner पर आएंगे ठीक है यह देखे जो B stitch है यहाँ पर एक design बनाएंगे ठीक है यहाँ बनाने के बाद इसको हम इसमें एक design बनाएंगे तो हमारा दूसरा मुड़ा भी join हो जाएगा ठीक है तो हम थोड़ा बना के फिर दिखाते हैं आपको देखे हमने इतना बना लिया अब जो जैसी design बन रही है सब ऐसी ही बनाएंगे हम यहाँ बनाएंगे ऐसी हम बनाते हैं दूसरे corner तक लेकर आएंगे अपने बनाते हैं तक लाएंगे जो corner हमने बना रखा है ना बीच में जो बना रखा है यहाँ तक लिखा रहेंगे इसमें design बनाएंगे हम दिखाते हैं तो हम यहाँ तक आ गए हैं दिखी तो इसके अंदर हमने एक design बना लिया अब अपना last corner पकड़ेंगे और इसके अंदर भी design बना लेंगे हूँ आइज दो डबल क्रोस्या दो चेन और दो डबल क्रोस्या बनाना है इस तरीके से बना लिया तो दूसरा मुड़ा भी जोईन हो गया हमारा अब फिर से जो design है उसको वैसे ही बनाएंगे यहां बनाएंगे एक दो दो चेन और फिर दोड़ इस पूरी रो को complete करेंगे जब आप लोग बनाना स्टार्ट करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा ठीके इस रो को बनाके फिर आगे की रो हम दिखाएंगे दोनों मुड़े हमारे जोईन हो गए हैं फिर आगे की दिखाते हैं ने देखे इतना बन गया है ठीक है अब हमें क चे बार देजाइन बनालेंगे यह लोको सम aumentarा आपके सिम्पल है जयसा दिखाईन आप relative न पारे बनान पया है आपको हमें जा खेट आ जुटक है तो यहां पर बीच में लेकर आएंगे सा ब्सक्राइंगे की रोगाया है उन भाल रोग कुट ललेAyव सम्सक्लम गीन आसब क बना के एक देखिए दो डबल क्रोस्या हो गए फिर दो चेन और दो डबल क्रोस्या ठीक है तो जैसा हम डिजाइन बना रहे हैं तिम ऐसा ही डिजाइन बनाते हुए कुछ रो बना लेंगे फिर आपको दिखाते हैं देखिए एक डिजाइन बना की जितनी ये डिजाइन है सा आपको दिखाएंगे इसे ही हम बनाते जाएंगे ठीक है तो अभी हमारे पास दो बारे डिजाइन बन गई है बनाके दिखाते हैं हमने देखे इतना बना लिया है सेम तरीके से बनाया है काउंट करके आपको दिखा दें तो देखे हमने कितना बनाया है यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा यहाँ डिजाइन हमने बना ली है सीम तरीके से बनाई है ठीक है इतना जब आपका बन जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है वह हम आपको दिखा रहे हैं तो ग्यारा डिजाइन के बाद फिर से हम बीच में ले का रहेंगे और तीन, चेन बनाएंगे इसी जग एक double crochet बना लिया दो chain लेकर फिर से दो double crochet बनाएंगे एक दो chain और दो double crochet एक और ये दो ठीक है अब अभी तक हम बीच में chain नहीं ले रहे थे अब हम एक chain बनाएंगे एक chain बनाके फिर अगले design में जाएंगे और अगले design में भी same repeat करना है हमें दो double crochet दो double crochet दो chain एक दो double crochet ठीक है तो अभी तक हम सादा ऐसी design बनाते जा रहे थे हम chain नहीं बना रहे थे बट अब हमें बीच बीच में एक chain बनानी है ठीक है तो हम फिर से एक chain बना लेंगे और अब इधर बनाएंगे हम design अब फिर से एक chain बनाएंगे हम देखिए एक chain बनाके यहां बनाएंगे इसे ही पूरी रो बनानी है हमें एक chain लेकर पूरी रो complete करनी है तो हमने एक chain बनाके पूरी रो बना लिए अब अगली रो आ गई तो यहां पर हमने इस design को बना लिया अब हम दो chain बनाएंगे यहां एक दो दो chain बनाके खिर शेम डिजाइन हम यहां एक chain बनाएंगे आपके फिर से हम दो chain बनाएंगे देखिए एक दो तो इस रो को यहां बनाएंगे इसके अगली रो भी स्सेम इसी तरीके से बनानी है दो ठीक है फिर उसकी अगली दो रो हमें दो दो चेन की बनानी है फिर दो रो हम तीन तीन चेन की बनाएंगे इतना हमें बनाना है और इसके आगे का हमने पार्ट टू में दिखाया है पार्ट टू में हमने इसको पहन कर भी दिखाया है पार्ट टू का लिंक आपको है और इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा या फिर चैनल को ओपन करके भी आप लोग देख सकते हैं तो पार्ट टू जरूर देखें बताएं मुझे कि मेरो पर एक कैसा लग रहा है आपके कोई भी सवाल है तो आप लोग मुझे कॉमेंट करके बताएं तो यहां पर हमने देखिए दो रो में हमने दो दो चैन बनाई थी अब दो रो में देखिए हाथ बताएं आपको यह दो रो है हमारी देखिए पहले एक चैन बनाई थी हमने और फिर उसके बाद दो रो हमने दो दो चैन की बनाई है बस इतना ही आज की वीडियो में पार्ट टू जाकर बिताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा मेरे उपर कैसा लगा